तो दोस्तों आज के वीडियो में बस आपसे यही कहना चाहता हूं कि आप जो है एक ही साइड पे ध्यान मत दो। आप लाइव स्ट्रीम कर रहे हो तो सिर्फ लाइव स्ट्रीम पे ध्यान मत दो। आप हाय एवरीवन, फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे youtube channel Hemant Tech में। तो दोस्तों आज के वीडियो जो है कुछ अच्छा स्पेशल होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपको जो कुछ बेस्ट बेस्ट सजेशन देने वाला हूं। मेरे जो सब्सक्राइबर है, मेरे जो ऑडियंस है, उसमें से यदि मैं 100% में से यदि आपको बताऊं तो 80% ऐसे मेरे सब्सक्राइबर है जो सिर्फ लाइव स्ट्रीम करते हैं, चाहे वो Booyah App में करते हो, चाहे Rooter app में, चाहे turnip app से किसी भी एप्लीकेशन पे करते हो। लेकिन ज़्यादातर जो मेरे सब्सक्राइबर है वो गेमर है, ज़्यादा लाइव स्ट्रीम करते हैं। आप में से काफ़ी लोगों का मेरे पास जो कमेंट आता रहता है कि हम Rooter app पर लाइव स्ट्रीम कर रहे हैं तो हमें जो है बहुत कम पैसा मिल रहा है, हमारा चैनल मोनेटाइज नहीं हो रहा है। इस प्रकार के आप लोग बहुत सारे क्वेश्चन मुझसे पूछते रहते हो। लेकिन दोस्तों आप में से काफ़ी लोग ऐसे हो जो सिर्फ एक ही डायरेक्शन पे जा रहे हो, सिर्फ आप लाइव स्ट्रीम को ही देख रहे हो जा रहे हो। अगर मेरे ऑडियंस में से 100 में से परसेंटेज निकाल के बताऊँ तो 20% ऐसे मेरे यूजर्स हैं जिनके पास जो है यूट्यूब के चैनल है और यूट्यूब पर भी वो काम कर रहे हैं। अब दोस्तों ये बात मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, तो देखिए आप लाइव स्ट्रीम करते हो, लाइव स्ट्रीम में आप 3 घंटे करते हो, 2 घंटे करते हो, कितना भी टाइम करते हो और उसमें आप टाइम इन्वेस्ट करते हो, चाहे कोई भी एप्लीकेशन हो, आपके रूटर हो, भुइया हो, टर्निप हो, अदर कोई भी एप्लीकेशन हो, उसमें आप 2 से 3 घंटे टाइम इन्वेस्ट कर देते हो। लेकिन जब आपके पास एक यूट्यूब चैनल रहेगा कि आप इन दोनों में फोकस रखोगे तो आपका एक न एक चैनल जो है ग्रो होगा। लेकिन मैं यहाँ पर आपको लिख के दे सकता हूँ कि आपके लाइव स्ट्रीम से अच्छा आपके यूट्यूब का जो वीडियो होगा उसमें ज़्यादा व्यूज़ आएगा, वो जल्दी से ग्रो होगा। लेकिन आप में से काफ़ी लोग ये नहीं समझते हो, सिर्फ आप लाइव स्ट्रीम को देखते हो। लेकिन दोस्तों वहाँ पर आपकी अर्निंग कितनी होगी, बहुत कम होगी, आप सोच भी नहीं सकते हो। यदि आप मोबाइल से लाइव स्ट्रीम करते हो तो आपकी जो मैक्सिमम अर्निंग मैं बताऊं तो आप जो है महीने में 2000 से ज़्यादा नहीं कमा सकते हो। जी हाँ गाइस, ये सही बात है। आप मोबाइल से ही लाइव स्ट्रीम करके चाहे कोई भी एप्लीकेशन हो उसमें आप 2000 से ज़्यादा नहीं कमा सकते हो। लेकिन, लेकिन सोचो गाइस, यदि आपके पास एक यूट्यूब चैनल है, उसमें सिर्फ आप 2 घंटे दे रहे हो, एक तो आप वीडियो शूट कर रहे हो, उसके बाद आप क्रिएट कर रहे हो, तो मेरी मानो तो YouTube में आपको बहुत ज़्यादा ही फ़ायदा मिल सकता है। क्योंकि YouTube में यदि आपका एक वीडियो वायरल हो गया, वहीं से आपका जो है चैनल ग्रो होना स्टार्ट हो जाएगा। वहीं यदि आपके लाइव स्ट्रीम पे अच्छे खासे व्यूज़ आ जाएंगे तो वो जो व्यूज़ होंगे वो ज़्यादा टाइम तक आपके साथ नहीं देंगे, वो जो है धीरे धीरे आपके कम होते जाएंगे, फिर आप उसी कैटेगरी पे आ जाओगे। लेकिन दोस्तों आप यूट्यूब पर भी काम करोगे और लाइव स्ट्रीम करोगे तो यहाँ पर आपको जो है सेपरेट हो जाता है, क्योंकि आप अपने यूट्यूब के ऑडियंस को अपने लाइव स्ट्रीम पे इन्वाइट कर सकते हो। ये लोग आपके लाइव स्ट्रीम को भी देखेंगे, साथ में आपके यूट्यूब के वीडियोस को देखेंगे। तो दोस्तों मेरा मानो तो आप लाइव स्ट्रीम के साथ साथ यूट्यूब चैनल भी क्रिएट करो, उसमें आप वीडियो डालना स्टार्ट कर दो। अब दोस्तों वीडियो आप ऐसे क्रिएट करो जिससे लोगों को इंटरेस्ट आए। जैसे कि आपने फ्री फायर के बारे में कोई वीडियो क्रिएट किया है, चाहे आपने स्क्रीन रिकॉर्ड करके अपना गेम प्ले का रिकॉर्ड किया है। अब दोस्तों आप उसमें वॉइस ओवर कीजिए, डेब्यू कीजिए, और आपको जिस जगह लगता है कि हाँ यहाँ पर मुझे अच्छी सी कॉमेडी करनी चाहिए, उस जगह आप कॉमेडी कर सकते हो। और दोस्तों अगर इसी प्रकार से आपकी वीडियो चलती रहेगी तो आगे जो है आपकी अच्छी खासी यूट्यूब भी ग्रो होगा, साथ में आपके लाइव स्ट्रीम भी ग्रो होगा। तो मेरे जितने भी लाइव स्ट्रीम सब्सक्राइबर है जिनका अभी तक youtube channel नहीं है, तो जल्दी से जल्दी आप अपना चैनल क्रिएट करिए, उसमें वीडियो डालना स्टार्ट कीजिए और धीरे धीरे आप जो उसमें ग्रो करते जाओगे। और समय आने में मैं भी आपका हेल्प करूंगा, आपके चैनल को जो है प्रमोट करूंगा, जिससे आपकी मेहनत लोगों के पास जाए, आपकी भी अच्छे खासे ऑडियंस हो, आप भी अच्छे से ग्रो करो। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस आपसे यही कहना चाहता हूँ कि आप जो है एक ही साइड पे ध्यान मत दो। आप लाइव स्ट्रीम कर रहे हो तो सिर्फ लाइव स्ट्रीम पे ध्यान मत दो, आप youtube channel भी क्रिएट करो, उसमें भी वीडियो डालो और लाइव स्ट्रीम भी करो। सो दोस्तों आज की इस वीडियो पे आप लोगों से यही बातें करनी थी। सो आई होप कि आप मेरी बातों को समझ गए होंगे और आप जो youtube channel भी क्रिएट करेंगे। सो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन घंटी को ऑल पे प्रेस कर देना। आगे भी आपको इसी प्रकार की हेल्पफुल वीडियो इस चैनल पे मिलती रहेगी। तो इसी के साथ चले मिलते हैं एक और नए वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।